Hello my dear friends, कैसे हैं आप लोग? सबसे पहले सभी को गुड मॉर्निंग। आशा करते हैं आप लोग भी अच्छे ही होंगे। और आपका क्लास ऑफलाइन तो चल ही रहा था, लेकिन कुछ दिक्कत आ गई जिसके वजह से आप लोग को जहाँ से पढ़ाया गया था ऑफलाइन क्लास में, वहीं उसी से, उसी टॉपिक से आगे आज का क्लास में होने वाला है। अभी अपने क्षेत्र में बाढ़ की स्थिति बनी हुई है, इसको देखते हुए आप लोग का पढ़ाई ना छूटे, कोई डिस्टरबेंस ना हो तैयारी में, ठीक है, इसके लिए हम लोग ऑनलाइन काम कर रहे हैं। तो जब तक ये स्थिति मतलब दिक्कतें ख़त्म नहीं हो जाती है तब तक ऑनलाइन ही पढ़िए, ठीक है। घर में अपना रिवाइज़ भी करिए, जितना पढ़ा चुके हैं वो रिवाइज़ भी करिए, ठीक है। और कोशिश करेंगे आपका क्लास जो है रेगुलर हो, ठीक है। तो चलते हैं, आपको पिछले क्लास में पढ़ाया गया होगा physics में ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या है, ठीक है ना। उसके बाद का जो टॉपिक है एक ड्रिफ्ट वेलोसिटी और संबंध भी बताया गया होगा ना। उसके बाद का जो टॉपिक है ये गतिशीलता है, ठीक है। तो हम समझेंगे गतिशीलता क्या है। गतिशीलता को इंग्लिश में Mobility कहते हैं, जिसे म्यू से सूचित किया जाता है, ठीक है। तो समझेंगे गतिशीलता होता क्या है। हम लोग जानते हैं, पिछले क्लास में पढ़ते आ रहे हैं पिछले टॉपिक से। मान लीजिए एक ये क्या है, कंडक्टर है, ये एक कंडक्टर बना लिए, ठीक है। मान लीजिए ये एक कंडक्टर है और इस पे जो है अभी किसी, इस कंडक्टर को अभी किसी बैटरी से नहीं जोड़े हैं। जब इसी कंडक्टर को, इस कंडक्टर को किसी बैटरी से नहीं जोड़े हैं तो इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स तो होंगे। इसमें मान लीजिए बहुत सारे अभी फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। अभी इसको किसी भी बैटरी से नहीं जोड़े हैं, ठीक है सर, कोई दिक्कत तो नहीं। जब इसको बैटरी से नहीं जोड़े हैं तो इसका जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा अभी जीरो होगा, होगा या नहीं होगा? क्योंकि जब बैटरी से जोड़ेंगे तभी ना इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगा। अभी जोड़े ही नहीं है तो इलेक्ट्रिक फील्ड इसका क्या होगा, जीरो होगा। मान लीजिए इफ यदि इसका इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो का मतलब नो इलेक्ट्रिक फील्ड, कोई विद्युत क्षेत्र नहीं है, ठीक है। जब इसका इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा तो इसका वीडी भी जीरो होगा। वीडी का मतलब ड्रिफ्ट वेलोसिटी, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होता है तभी वीडी अपना काम कर रहा होता है, अर्थात वी इलेक्ट्रिक फील्ड ही नहीं है तो वीडी भी जीरो हो जाएगा। No electric field, no drift velocity, okay.
ठीक है, तो मान लीजिए अभी तो नहीं है तो ये जीरो है, ठीक है, और इस पे इलेक्ट्रिक फील्ड जनरली क्या होता है, ई होता है। इलेक्ट्रिक फील्ड को किससे डिनोट करेंगे, ई। अब जो है इसको बैटरी से जोड़ना है, मान लीजिए इसको बैटरी से जोड़ दिए, ठीक है, जैसे ही बैटरी से जोड़े इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हुआ, इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हुआ तो कुछ ना कुछ इसका वैल्यू भी होगा, ठीक। और इस पर कौन सा वेलोसिटी, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है मूव करने लगेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड के विपरीत दिशा में मूव करेगा, ठीक है। और ये किस गति, किस वेग से मूव करेगा, वीडी वेग से मूव करेगा, ठीक है ना। ये किस वेग से, वीडी वेग से। जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड बैटरी से कंडक्टर को जोड़ेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगा, जनरेट होने के बाद सारे इलेक्ट्रॉन्स जो हैं विद्युत क्षेत्र के विपरीत दिशा में मोमेंट करें, मोशन में आ जाएगा, ठीक है। और एक समान इलेक्ट्रॉन के एक समान वेग को ही क्या कहते हैं, ड्रिफ्ट वेलोसिटी कहते हैं, जिसे वीडी से सूचित किया जाता है। तो जनरली मान लीजिए इलेक्ट्रिक फील्ड इसका ई है और इसका ड्रिफ्ट वेलोसिटी we है। यदि ई, ई का ऐसे मात्रा क्या होता है, वोल्ट पर मीटर। यदि इलेक्ट्रिक फील्ड ई वोल्ट पर मीटर है तो इस कंडक्टर का, मान लीजिए यदि इस कंडक्टर का electric field E volt metre है तो इसका drift velocity V D metre per second है। वी डी क्या है, वेलोसिटी है। वेलोसिटी का ऐसा यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकेंड, ओके। तो क्या मान रहे हैं हम लोग, यदि, यदि किसी कंडक्टर का, ये जो कंडक्टर है, यदि इस कंडक्टर का electric field E volt metre है, ठीक है, ई वोल्ट पर मीटर है, तो इसका drift velocity V D metre per second होगा, होगा या नहीं होगा। इसलिए अगर एक वोल्ट मीटर इलेक्ट्रिक फील्ड पे एक वोल्ट मीटर पे कितना हो जाएगा, वी डी बाई ई होगा या नहीं होगा। और इसी वी डी बाई ई को हम लोग क्या कहते हैं, Mobility कहते हैं, अर्थात गतिशीलता कहते हैं। अगर आपको परिभाषा जानना है इसका या परिभाषा लिखना है तो आप लिख सकते हैं, प्रति इकाई विद्युत क्षेत्र, प्रति इकाई विद्युत क्षेत्र के प्रवाह या वेग को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, म्यू कहते हैं, अर्थात गतिशीलता कहते हैं। प्रति, अ, विद्युत, अ, प्रति इकाई विद्युत क्षेत्र के वेग को ही गतिशीलता कहते हैं। प्रति इकाई विद्युत क्षेत्र के वेग को ही गतिशीलता कहते हैं, ठीक है। आप लिख भी सकते हैं, नोट भी कर सकते हैं। इसलिए म्यू बराबर कितना हो जाएगा, वी डी बाई ई, जहां वी डी क्या है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी है, ठीक है। क्या है वी डी, ड्रिफ्ट वेलोसिटी है। ई क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, Electric field, electric field का ऐसा मात्रा क्या था, वोल्ट पर मीटर, और ड्रिफ्ट वेलोसिटी का ऐसा मात्रा क्या था, मीटर पर सेकेंड। ओके, ये याद रखना है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी हो गया, ये गतिशीलता, ठीक है ना, यानी Mobility. Mobility क्या है, आप तो आराम से समझ गए होंगे, आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। साथ ही साथ नोट भी करते जाइए, कोई दिक्कत होता है तो कमेंट में लिखिए या व्हाट्सएप पे लिखिए। अगर वीडियो अपलोड होने के बाद भी अगर किसी प्रकार का दिक्कत होता है तो व्हाट्सएप ग्रुप से तो आप लोग जुड़े ही होंगे, ठीक है, तो आप वहाँ से भी सपोर्ट ले सकते हैं। तो ये हमने हो गया, क्या हो गया, हमने लिख दिया mu equal to V D by E, ठीक है। अगर मान लीजिए किसी कंडक्टर में, किसी कंडक्टर पे इलेक्ट्रिक फील्ड का मान 10 वोल्ट पर मीटर है और उसका ड्रिफ्ट वेलोसिटी 200 मीटर पर सेकेंड है, ठीक है। अगर मान लीजिए ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आ जाए न्यूमेरिकल्स टाइप का कि यदि किसी कंडक्टर पर इलेक्ट्रिक फील्ड का मान 10 वोल्ट पर मीटर है और उस पर ड्रिफ्ट वेलोसिटी अपवाह वेग का मान 200 मीटर पर सेकेंड है तो गतिशीलता क्या होगी, Mobility क्या होगी। तो कैसे बनाएंगे, अब तो फॉर्मूला आपके पास है, लगाइए। Mobility बराबर क्या फॉर्मूला होता है, B D by B D कितना है, 200 मीटर पर सेकेंड है, ठीक है, 200 मीटर पर सेकेंड। और इलेक्ट्रिक फील्ड का मान क्या है, 10 वोल्ट पर मीटर है, ठीक है। तो जीरो जीरो कैंसिल, कितना हो गया, बीस, बीस मीटर पर सेकेंड बटे नीचे क्या बचा, एक वोल्ट पर मीटर। तो क्या हो जाएगा, 20 मीटर को ऊपर लेके चले जाइए, मीटर स्क्वायर बटे वोल्ट, तो इसको ऊपर लेके गए तो नीचे में वोल्ट है ही, ये प्रति मतलब नीचे में है तो वोल्ट सेकंड हो गया, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, एक वोल्ट सेकेंड, ठीक है, एक वोल्ट सेकेंड पर कितना मीटर स्क्वायर, क्या है ये, कितना मीटर स्क्वायर का, कितना मीटर स्क्वायर एरिया से जो है इलेक्ट्रॉन मोमेंट कर रहा है, गति कर रहा है। मान लीजिए यहाँ पे क्रॉस सेक्शनल एरिया है, ये मान लीजिए क्रॉस सेक्शनल एरिया है, ठीक है। एक मिनट, तो किसका कॉल आ गया, क्लास के टाइम में कौन कॉल करता है भाई। चलिए देखिए, 20 मीटर स्क्वायर पर वोल्ट सेकेंड का मतलब ये हुआ एक वोल्ट सेकेंड, एक वोल्ट सेकेंड, ठीक है, जो है कितना मीटर, कितना एरिया से जो है इलेक्ट्रॉन मोमेंट कर रहा है, कितना एरिया है, 20 मीटर पर, अ, 20 मीटर स्क्वायर एरिया से जो है ये इलेक्ट्रॉन जो है मोमेंट कर रहा है, ठीक है, मतलब गति कर रहा है। कोई दिक्कत? इतना मीटर एरिया को, इतना मीटर एरिया से ये जो है अपना वेग एक समान वेग से चल रहा है, ये इसका गतिशीलता कहलाएगा। कोई दिक्कत? चलिए अच्छे से समझ लीजिए इसको। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं क्या है इसी में। यहाँ पर आप लोग एसआई यूनिट भी याद रख सकते हैं। अगर पूछा जाए कि ड्रिफ्ट ये गतिशीलता का एसआई मात्रक क्या है तो क्या लिखिएगा इसको, अगर सेपरेट करके लिखे तो metre square per volt second, metre square per volt second. याद रखिएगा गतिशीलता का एसआई मात्रक क्या है, metre square volt per second, ठीक है। नेक्स्ट, अगर मान लीजिए कहीं पर म्यू का फॉर्मूला दिया हो कितना, मतलब म्यू बराबर मान दिया हो 10 मीटर स्क्वायर, 10 मीटर स्क्वायर पर वी एस, इसका मतलब क्या समझेंगे आप लोग, इसका मीनिंग क्या होगा, ठीक है। अगर कहीं पर मान लीजिए दिया है, इधर लिखते हैं इसको, क्या दिया है, म्यू बराबर 10 metre square by volt second, इसका मतलब क्या समझेंगे, क्या हुआ इसका मतलब, यानी इसका मतलब ये हुआ कि ये 10 मीटर पर सेकेंड है, एक वोल्ट सेकेंड, यही ना होगा, 10 मीटर पर सेकेंड होगा या नहीं होगा, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। लेकिन नीचे में जब इसको मीटर पर सेकेंड लिखेंगे, नीचे में इसको क्या लिख सकते हैं, वोल्ट पर मीटर लिखेंगे, 1 वोल्ट पर मीटर। इसका मतलब एक वोल्ट मीटर पर, एक वोल्ट मीटर इलेक्ट्रिक फील्ड पर या एक वोल्ट मीटर विद्युत क्षेत्र पर कितना ड्रिफ्ट वेलोसिटी होगा, 10 मीटर पर सेकेंड। कोई दिक्कत? एक सेकेंड में कितना मीटर इलेक्ट्रॉन मूव करेगा, 10 मीटर, ठीक है। विद्युत क्षेत्र कितना होगा, एक मीटर पे दस बो-, सॉरी एक वोल्ट, ठीक है ना। एक वोल्ट पर मीटर विद्युत क्षेत्र पे कितना वेग होगा, ड्रिफ्ट वेलोसिटी कितना होगा, 10 मीटर पर सेकेंड। इसका मतलब ये ना हुआ, हुआ या नहीं हुआ? अगर मान लीजिए कहीं पर दिया हुआ है म्यू बराबर 40 मीटर स्क्वायर वी एस, इसका मतलब क्या समझेंगे, इसका मतलब ये समझा जाएगा 40 metre per second by 1 volt per metre, ऐसा ही होगा ना। देख लीजिए यहाँ पे मीटर पर सेकेंड वोल्ट पर मीटर, इसी को ना हम लोग वी एस बोले थे, लाए थे कैलकुलेट करके, तो यहाँ पे ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है ना।
तो इसका मतलब क्या हुआ, 40 मीटर स्क्वायर वोल्ट सेकंड का मतलब क्या हुआ कि एक वोल्ट पर मीटर, एक वोल्ट पर मीटर विद्युत क्षेत्र पर कितना ड्रिफ्ट वेलोसिटी उत्पन्न होता है, बीस, अरे सॉरी, 40 मीटर पर सेकेंड। तो बोलिए समझ में आया या नहीं आया? कोई दिक्कत है तो बताइए, ठीक है, कोई दिक्कत है तो आप लोग बता सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ, चलो ये तो समझ में आ ही गया, किधर गया ये, यहाँ रहा गतिशीलता का फॉर्मूला। अब देखिए हम लोग गतिशीलता का फॉर्मूला जान चुके हैं, पहले से भी एक फॉर्मूला जानते थे। यहाँ पर क्या पढ़ें, वी डी बाई ई, ठीक है, गतिशीलता बराबर वी डी बाई ई। और एक फॉर्मूला हम लोग पहले पढ़े थे वी डी का, वी डी का क्या फॉर्मूला था, E E by M into tau. याद आ रहा है ना, पढ़े थे या नहीं पढ़े थे? ड्रिफ्ट वेलोसिटी बराबर यही फॉर्मूला पढ़े थे ना, E E by M into tau. E for electron, बड़ी, अ, capital E for electric field, M for mass, ठीक है, और टा, ये ज-, उल्टा जे जो है इसका मतलब टाउ, टाउ मतलब रिलैक्सेशन टाइम। और नीचे में क्या है, ई है, ये और ये कैंसिल हो गया, तो हमारे पास रहा क्या, E by M into tau. यानी गतिशीलता के बराबर हमारे पास दो फॉर्मूला, कौन कौन, एक तो हो गया वी डी बाई ई, जहाँ V D drift velocity, E for electric field, एक फॉर्मूला हो गया E by M into tau. दोनों फॉर्मूला याद रखना है ऑब्जेक्टिव के लिए, ठीक है, इस दोनों फॉर्मूला को याद रखना है। अब देखिए ये गतिशीलता जो होगा सबका अलग-अलग होता है, ठीक है, सबका समान नहीं होता है। जैसे मान लीजिए लोहा है, कॉपर है, एजी है, एजी मतलब क्या होता है, सिल्वर या चांदी, ठीक है। मान लीजिए लोहा है, आ, कॉपर है और एजी है, ठीक है, एफ ई है, उसके बाद सी यू है, एजी। अगर पूछा जाए इनमें से सबसे ज़्यादा Mobility किसका होगा, तो याद रखना है सबसे ज़्यादा जो Mobility होता है वो एजी का होता है, उसके बाद इसका होता है और सबसे लास्ट में इसका होता है। अगर मान लीजिए इसका Mobility, इसका म्यू बराबर 20 मीटर स्क्वायर पर वी एस है, तो इसका Mobility इससे ज़्यादा होगा, कितना होगा, तीस मीटर स्क्वायर पर वी एस, और इसका इससे भी ज़्यादा होगा, चालीस मीटर स्क्वायर पर वी एस। मतलब ये ऐसे समझाने के लिए लिखे हैं, लेकिन हाँ ये तो सही है कि इसके तीनों, तीनों में से सबसे कम जो Mobility होगा वो किसका होगा, एफ ई का होगा, ठीक है। और इसका जो है ना सिल्वर का Mobility ज़्यादा होता है, ठीक है, इसका Mobility ज़्यादा होता है, याद रखना है। इससे थोड़ा कम कॉपर का होगा, इससे थोड़ा कम एफ ई का होगा। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को यह वीडियो समझ में आया होगा। अगर कोई दिक्कत होता है या कहीं हमसे मिस्टेक हो गया हो वीडियो में तो आप लोग व्हाट्सएप पे हमको बता सकते हैं या इसी में वीडियो के कमेंट में नीचे में लिख सकते हैं, तो उसको हम सुधार करेंगे या आपसे कांटेक्ट करके आप लोग को बता दिया जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत है तो बताना है व्हाट्सएप ग्रुप में। और ये इतना ही टॉपिक था। नेक्स्ट टॉपिक दूसरे वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे, दूसरे लेक्चर में पढ़ेंगे। जो हम पिछले क्लास में जो आधा टॉपिक रह गया था उसको आज कंप्लीट कर दिए, ठीक है। तो अच्छे से याद रखना है, एक बार रिवाइज कर लीजिए। Mobility जिसको म्यू से सूचित करते हैं, जिसको हिंदी में गतिशीलता बोलते हैं। अगर पूछा जाए गतिशीलता क्या है तो बोलेंगे प्रति इकाई विद्युत क्षेत्र के वेग को ही गतिशीलता कहते हैं। गतिशीलता का ऐसा ही मात्रक क्या है तो बोलेंगे मीटर स्क्वायर पर वी एस होता है, मीटर स्क्वायर पर वी एस, ठीक है। या आप लोग कैलकुलेट खुद भी कर सकते हैं, आपके पास इसका फॉर्मूला है ही वी डी बाई ई, इससे आप लोग ऐसा यूनिट भी निकाल सकते हैं अगर कभी भूल जाते हैं तो, ठीक है। और इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, mu equal to V D by E. उसके बाद एक और फॉर्मूला हो जाएगा, कहाँ से, ड्रिफ्ट वेलोसिटी का मान रख के एक और फॉर्मूला आ जाएगा क्या, E by M into tau, जहाँ ई क्या है इलेक्ट्रॉन, एम क्या है मास, और टाई टाउ क्या है रिलैक्सेशन टाइम है। पिछले क्लास में बताया गया था। तो सब कुछ इसी तरह से याद रखना है, कॉपी में अच्छे से नोट कर लेना है। जब आपका क्लास, आ, ये ऑफलाइन क्लास खुलेगा तो आपका कॉपी चेक किया जाएगा, देखेंगे आप लोग लिखे हैं ठीक से या नहीं लिखे हैं। अगर कोई दिक्कत होगा तो आप आके पूछ भी सकते हैं। कोई दिक्कत सबसे पहले तो आप लोग व्हाट्सएप पे मिलिए, कोई दिक्कत होता है, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में दूसरे टॉपिक के साथ, एक अच्छे टॉपिक के साथ, ठीक है। अगले टॉपिक जो हम लोग पढ़ेंगे वो बिहार बोर्ड से काफ़ी रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ेंगे और हर साल जो है कई सारे क्वेश्चन उससे उठाए जाते हैं, ठीक है। वही टॉपिक पढ़ेंगे। तब तक के लिए आपसे विदा ले रहे हैं। आप लोग घर में इसको कॉपी में, आ, कर लीजिए, कॉपी में नोट कर लीजिए और उसको याद भी कर लीजिए और पिछला जो चीज़ पढ़ाए हैं वो सब भी कंप्लीट कीजिए। हंसते हंसते एकदम स्माइल के साथ विदा लेते हैं आप लोग से। तब तक के लिए thank you, bye, take care, अपना ध्यान रखिए।